हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे YouTube channel railway job information में। मैंने इस वीडियो में राज्यसभा से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं सब लिए हैं, जो आने वाले एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो बिना किसी देरी के लिए चलिए शुरू करते हैं। अब देख सकते हैं राज्यसभा जिसे अपर हाउस कहते हैं, मतलब उच्च सदन भी कहते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संसद के ऊपर सॉरी अपर हाउस को किस नाम से जाना जाता है, जिसे राज्यसभा भी कहते हैं। अपर हाउस को उच्च सदन Rajya Sabha. Next question, council of states का हिंदी नाम राज्यसभा कब पड़ा? तो उन्नीस सौ चौवन में पड़ा। आगे देखिए, राज्यसभा की कुल संख्या कितनी है? दो सौ पचास है। राज्यसभा में निर्वाचित सदस्यों सदस्यों को की अधिकतम संख्या कितनी हो, संख्या कितनी है? अधिकतम संख्या अभी दो सौ पैंतालीस है। निर्वाचित बोला गया, निर्वाचित सदस्य। राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तीस वर्ष। और लोकसभा के जो पिछले वीडियो में बताए थे उसके लिए पच्चीस वर्ष। आगे देखिए, राज्यसभा एक कैसा सदन है? तो राज्यसभा एक अस्थायी सदन है। राज्यसभा एक अस्थायी सदन है। राज्यसभा को अस्थायी सदन कहते हैं क्योंकि इसे विघटित विघटित नहीं किया जा सकता, इसलिए इसे अस्थायी सदन कहते हैं। राज्यसभा एक अस्थायी सदन होने के कारण एक तिहाई सदस्य प्रति दो वर्ष पर सेवानिवृत्त होते हैं। अस्थायी सदस्य होने के कारण ये जिसमें वन थर्ड जो उसमें मेंबर होते हैं दो वर्ष में उससे सेवानिवृत्त हो जाते हैं। राज्यसभा के द्विवार्षिक चुनाव द्विवार्षिक चुनाव की अधिसूचना कौन जारी करता है? तो ये निर्वाचन आयोग जारी करता है। राज्यसभा के सदस्य का चुनाव किसके द्वारा किया जाता है? तो विधानसभा में चुने हुए सदस्यों द्वारा। राज्यसभा का सदस्य का चुनाव विधानसभा में चुने हुए विधानसभा में चुने हुए सदस्यों विधानसभा में चुने हुए सदस्यों के द्वारा किया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? तो छः वर्ष का। पिछले वीडियो में जो लोकसभा के बताएं तो वो पाँच वर्षों का होता है।
तो राज्यसभा का कार्यकाल जो मूल संविधान के किस अंतर्गत पाँच वर्ष था, अब फोर्टी टू संविधान संशोधन द्वारा बढ़ाकर कितने वर्ष किया गया? तो छः वर्ष। पहले यह पाँच वर्ष का था, जो बयालीस संविधान संशोधन हुआ उसमें इसे छः वर्ष कर दिया गया। राज्यसभा में राज्यों का प्रतिनिधित्व किस बात पर निर्भर करता है? राज्यसभा में प्रतिनिधित्व राज्य की जनसंख्या पर निर्भर करता है। भारत के संविधान की कौन सी अनुसूची राज्यसभा में सीटों के बंटवारों को निर्धारण करती है? जो चौथी अनुसूची में राज्यसभा का सीटों का बंटवारों का निर्धारण करती है। किस सदन में अध्यक्ष उस सदन का सदस्य नहीं होता है? तो राज्यसभा का अध्यक्ष उस सदन का अध्यक्ष सदस्य नहीं होता, सॉरी अध्यक्ष सदस्य नहीं होता है तो राज्यसभा का। राज्यसभा का सभापति कौन होता है? तो उपराष्ट्रपति, जो हम लोग का भी है एम वेंकैया नायडू जी राज्यसभा का सभापति है और उपराष्ट्रपति भी है भारत का। तो निम्नलिखित में से कौन सा सदन का सदस्य हुए बिना इसके अध्यक्ष के रूप में कार्य कर सकते हैं? तो भारत का उपराष्ट्रपति। राज्यसभा के सभापति की अनुपस्थिति में राज्यसभा का संचालन कौन करता है? तो उपसभापति करता है। राज्यसभा की दो बैठक के मध्य समय समयांतराल समयांतराल कितना होता है? तो छः माह, सिक्स मंथ का होता है राज्यसभा दो बैठकों के बीच का समय अंतराल। भारतीय राज्यसभा पहली बार कब गठित की गई? भारतीय राज्यसभा पहली बार 1952, उन्नीस सौ बावन में गठित की गई। राज्यसभा को भंग करने का अधिकार किसे प्राप्त है? तो इनमें से कोई नहीं, राज्यसभा को भंग ही नहीं किया जा सकता। ये ऐसे व्यक्ति कौन है जो राज्यसभा के सदस्य होते हुए राज्यसभा का लोक और लोकसभा दोनों में बोल सकते हैं? तो वे मंत्री जो राज्यसभा के सदस्य हैं। निम्न निम्नलिखित में कौन राज्यसभा का एकांतिक शक्ति का अंतर्गत आता है? तो अखिल भारतीय सेवा सेवाओं का सर्जन सृजन।
यदि केंद्रीय केंद्रीय संसद को राज्य सूची में शामिल विधायक विधायी शक्तियों और विषयों को का ग्रहण करना होता तो इस आशय का प्रस्ताव प्रस्ताव किसके द्वारा पारित किया जाता? तो राज्यसभा द्वारा पारित किया जाता। लोकसभा द्वारा पारित धन विधेयक राज्यसभा द्वारा पारित मान लिया जाता है यदि उच्च सदन उस पर किसी समय सीमा में कार्य संपादन ना कर ना कर सके। चौदह दिन। अगर धन विधेयक राज्यसभा में भेजा जाता है और चौदह दिन के अंदर कुछ नहीं होने से उसे पारित समझा जाता है। राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा का सदस्य के नामांकन का नियम किस देश के संविधान से लिया गया है? तो आयरलैंड से लिया गया। ऊपरी सदन या जिसे राज्यसभा कहते हैं कि कितने सदस्य की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति राष्ट्रपति द्वारा किया की जा सकती है? तो बारह, लोकसभा में दो। राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के लिए राज्यसभा के लिए कला, साहित्य, विज्ञान और आदि क्षेत्रों में बारह सदस्यों को मनोनीत करने की व्यवस्था भारत संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? अनुच्छेद अस्सी के अंतर्गत आता है। सर्वप्रथम किस फिल्म अभिनेता को राज्यसभा का सदस्य, फिल्म अभिनेता को राज्यसभा का सदस्य मनोनीत किया गया था? पृथ्वीराज कपूर को। राज्यसभा के लिए नामित प्रथम फिल्म अभिनेत्री कौन थी? तो नरगिस दत्त। राज्यसभा में किस राज्य के प्रतिनिधियों निधियों की संख्या सर्वाधिक है? तो उत्तर प्रदेश की संख्या सर्वाधिक है। राज्यसभा के पहले सभापति कौन थे? तो डॉक्टर एस राधाकृष्णन थे। राज्यसभा के पहले उपसभापति कौन थे? तो उपसभापति पहले एस वी कृष्णमूर्ति राव थे।
किन राज्यों का राज्यसभा में प्रतिनिधित्व नहीं है? अंडमान निकोबार द्वीप, लक्षद्वीप, चंडीगढ़ सभी के प्रतिनिधित्व राज्यसभा में नहीं है। आगे बढ़ते हैं। इस समय राज्यसभा के उपसभापति कौन है? तो हरिवंश नारायण सिंह है। मोस्ट इम्पॉर्टेंट है ये, वेरी इंपॉर्टेंट। ये ये पैंतीस क्वेश्चन मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो राज्यसभा से लिए हैं, जो आने वाले एग्जाम को मोस्ट के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।